ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। एक मुलाकात में हम बात कर रहे हैं Dr.Shanker Charan Tripathi से। डॉक्टर Tripathi, एक kundali कैसे किसी भी इंसान के भूत, भविष्य और वर्तमान के बारे में सब कुछ बता सकती है?
यस, बहुत पुनीत प्रश्न है और वास्तव में यह प्रश्न आपका अत्यंत प्रासंगिक है। जातक पहला प्रमाण, जातक शरीर का मालिक नहीं है, यहां से kundali का अध्ययन शुरू होता है। अगर व्यक्ति कहता है ये मेरी बॉडी है, मेरा शरीर है, सरेआम झूठ बोलता है। क्योंकि सब झूठ बोलते हैं इसलिए इसको सोशल सैंक्शन प्राप्त है। अगर आप इस बॉडी के मालिक हैं तो वो तारीख, वो घड़ी, वो समय बतावें जिस समय इसकी लंबाई बढ़ता हुआ आपने देखा हो या नोटिस किया हो। जब आप अपने कोट और शर्ट की लंबाई को नोटिस कर लेते हैं कि बढ़ी की घटी, तो फिर शरीर की लंबाई को घटने और बढ़ने का ज्ञान न होने के कारण ये सिद्ध करता है कि आप इस शरीर के मालिक नहीं हैं और ये किसी और द्वारा संचालित किया जाता है।
पंचांग के महत्व के बारे में हमें बताइए।
सूर्य और चंद्रमा के द्वारा किए जाने वाला जितना प्रमाण है, जितना चलन और विचलन है, प्रास्थिति स्थिति है, उसका समस्त ब्यौरा पंचांग के नाम से। इसलिए इसको पांच तत्वों का प्रमाण दिया कि होरा में दिन, तिथि, वार, योग, करण, बब, इन सबको सम्यक रूपेण करके और पंचांग का। लेकिन आज भारतवर्ष में बयालीस पंचांग चल रहे हैं और पंचांगों के एकीकरण पर ज्योतिष विज्ञान में जो प्रयास किए गए हैं वो किया गया है तदैव एक रूप लाने के लिए चंद्रमा के मूल स्वरूप और सूर्य के मूल स्वरूप को लेकर जो भी पंचांग निर्दिष्ट और प्रमाण देता है वो स्पष्टता सत्य के रूप में प्रस्फुटित होकर के बाहर आते हैं।
अभी फुटबॉल का विश्व कप हुआ था, उस समय octopus paul baba सबकी जबान पर चढ़े हुए थे कि कैसे एक जानवर इतनी सटीक भविष्यवाणी कर रहा है, सब कुछ अक्षरशः सही, मीडिया से लेकर वैज्ञानिक सभी के सभी दंग।
इसमें दंग होने का कोई प्रमाण नहीं है। octopus ने कह दिया फला टीम जीतेगी तो दंग हो गए। शंकर चरण Tripathi ने कहा उन्नीस मार्च को ग्यारह बज के तैंतीस मिनट पर ओपन स्पेस में Atal Bihari Vajpayee भारत के तख्त पर तीन बार बैठेगा। बाईस मई दो हज़ार दस को मनमोहन Singh भारतवर्ष के तख्त पर बैठने के लिए बाध्य है। तेरह तारीख को तेरह बजे मायावती उत्तर प्रदेश के तख्त पर बैठने के लिए बाध्य है विद दो सौ सात एब्सोल्यूट मेजॉरिटी। सद्दाम कुएं से गिरफ्तार होगा और फांसी के तख्ता इसका इंतजार कर रहा है इस, इस तारीख को। यह प्रमाण इराक पर आक्रमण इतने बज के इतने मिनट पर अमेरिका द्वारा किया जाएगा, ये समस्त प्रमाण आपके समक्ष पुस्तकों में हैं। जब घंटा मिनट सेकंड में बेधने की ताकत पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते, जब पूर्ण ही बेधेगा तभी पूर्ण का जन्म होगा। इसमें जो आप चीज octopus की कहते हैं, हमारे यहाँ इसी भारतवर्ष के तख्त पर बैठने वाला अकबर चालीस हजार कबूतरों को रखा था और वो उसके मीडिया संचार का सबसे बड़ा ग्रुप था। वही भविष्यवाणी करते थे और वही सूचना देते थे। हमारे यहाँ गिद्ध, जटायु और सबरी इतनी भविष्यवाणी किए हैं कि वाल्मीकि रामायण इससे भरी हुई है। जब हमारे यहाँ तोता और पक्षी भविष्यवाणी करते हैं तो एक octopus ने भविष्यवाणी की, इसमें आश्चर्य का कोई बिंदु नहीं है।
400 साल पहले जर्मनी में एक ज्योतिषाचार्य हुए, काफी महान थे, nostradamus. इन्होंने कई भविष्यवाणियां की युद्ध इत्यादि के बारे में। इनके बारे में कुछ बताइए।
nostradamus द्वारा की गई भविष्यवाणियां आकाशमंडल के ऊर्जा को लेकर चलती हैं। जब तक nostradamus के मस्तिष्क के स्तर को प्राप्त कर व्यक्ति इनकी भविष्यवाणी का अध्ययन नहीं करता, तब तक वो उसके प्रासंगिक प्रभाव और उसके परिस्थिति तथा परिणाम पर नहीं जा सकता। nostradamus पर इसके पहले किसी एक चैनल पर कुछ तो है पर 40 वाक्यों में nostradamus की भविष्यवाणियों का जो विश्लेषण किया गया था हमारे द्वारा, इसमें पूर्ण सत्यता का आधार और पुट लिया गया है। nostradamus ने वास्तव में भारतवर्ष में आकर 17 वर्ष निवास कर भारतवर्ष के वांग्मय विज्ञान का अध्ययन करने के उपरांत जो भविष्यवाणियां दी हैं वो मिस्र, इराक, ईरान तथा अरब कंट्रीज और पश्चिमी देशों को संयत मानते हुए भारतवर्ष की ऊर्जा को भी समाहित किया गया है। वो कुछ और नहीं बल्कि भारतवर्ष के वांग्मय का एक नकल मात्र है।
भारतीय धर्म, दर्शन, परंपराओं और संस्कृति के बारे में कुछ बताइए। कैसे यह दुनिया भर में अपनी एक अलग पहचान रखता है? जब भी कोई विदेशी राष्ट्राध्यक्ष भारत की धरती पर आता है तो भारत की संस्कृति से प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकता। ताज़ा उदाहरण अभी अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा का और उनकी पत्नी मिशेल ओबामा का है।
भारतवर्ष धन्यास्तुते भारत भूमि भागे, पूरे ब्रह्मांड में भारतवर्ष की लोकेशन उसी प्रकार से है। अगर आप आकाश मंडल पर आयनोस्फीयर के नजदीक, चूंकि मैं भारतीय वायुसेना में था, मुझे सौभाग्य पायलट्स के माध्यम से प्राप्त हुआ कि मैं ऊंचाई पर जाकर देख सकूं। भारतवर्ष की ऊंचाई उसी प्रकार से है जैसे जल के ऊपर कमल की, और समस्त ब्रह्मांड यानी समस्त देश नीचे हैं। तो भारत पर जन्म लेने वाला मच्छर दूसरे देशों के राष्ट्राध्यक्ष से भी श्रेष्ठ है। ये धन्यास्तुते यहाँ की जमीन, यहाँ हाथी धूल धरत निज शीश पे कहु रही में कहीं काज, यही रज मुनि पत्नी तरी सोई ढूंढत गजराज। यहाँ के मानव के अंगूठों में पाए जाने वाला धूल का कण पत्थर से औरत बनाने की ताकत रखता है, जो किस विश्व के किसी और मानव को प्राप्त नहीं है।
यहाँ पर बोलने वाला पक्षी जटायु और गिद्ध के रूप में पूरे ब्रह्मांड में अस्त्रधारी बड़े बड़े योद्धाओं को पराजित करने की ताकत रखता है, जो अन्य देशों में नहीं है। इसलिए भारतवर्ष की धूल, कण, मानव तथा भारतवर्ष का चर और चर संपूर्ण सृष्टि पूरे ब्रह्मांड से ऊपर होने के कारण यहाँ का वांग्मय, यहाँ का कस्टम, यहाँ की संस्कृति अपने आप में अनूठी और सनातन धर्म को लेने के कारण प्रासंगिकता और पूरा विश्व इसके पद चिन्हों पर चलकर अपने आप को सौभाग्यशाली महसूस करता है। इसलिए भारतवर्ष की संस्कृति सर्वथा श्रेष्ठ है, सनातन है और श्रेष्ठ रहेगी।
स्वर ज्योतिष के बारे में कुछ बताइए हमें।
ऐन्द्री मासा पृथक वपुषा पूरयित्वा क्रमेण क्रांता सप्त प्रकटहीनायन पादेन लोका। स्वर विज्ञान जहां पर ध्वनि और स्वर आप संगीत के रूप में लिखते हैं, वहां पर स्वर ही ईश्वर है। अर्थात व्यक्ति जो बोलता है और जो सोचता है, इन दोनों पर उसका अधिकार नहीं है। जिस प्रकार व्यक्ति चिंतन करने पर स्वतंत्र नहीं है कि कब कहाँ अच्छे विचार आएंगे और कहाँ बुरे विचार आएंगे, और स्वयं परिणाम प्राप्ति यानी फल प्राप्ति में भी उसका अधिकार नहीं है कि उसको अच्छा परिणाम मिलेगा, अच्छा फल मिलेगा या बुरा मिलेगा। बीज का प्रमाण मिलता है। और स्वर में तीन ही स्वर हैं, इंगला, पिंगला और सुषुम्ना। इंगला स्वर हमारा चंद्रमा द्वारा तथा पिंगला स्वर सूर्य द्वारा और सुषुम्ना स्वर मंगल द्वारा। इन तीन ग्रहों का अध्ययन इंगला, पिंगला और सुषुम्ना के स्वर से सामने वाला जिस समय अपना वाक्य बोलता है, अगर वो हृदय के अंतस्थल से निकलकर स्पर्श करता हुआ निकला तो उसके मुख से निकला हुआ वाक्य, जैसे Atal जी के मुख से निकला हुआ वाक्य मैं न भूत हूं न भविष्य न वर्तमान, इस वाक्य पर यह पूरी पुस्तक लिखी है। क्लिंटन्स भाई, I deny this, the relationship with the Monica Lewinsky and the process of impeachment, उस पर डिनाई शब्द का अध्ययन पर यह पूरी पुस्तक है।
डॉक्टर Tripathi, इस समय पूरा देश महंगाई से जूझ रहा है, सरकार भी लगातार कोशिश कर रही है लेकिन महंगाई पर काबू नहीं पाया जा पा रहा है। खास तौर पर पेट्रोलियम के मोर्चे पर देखें, आपके हिसाब से कब तक देश को महंगाई से निजात मिल सकती है?
पेट्रोलियम जब आप कहते हैं मटेरियलिस्टिक साइंस में, तो ज्योतिष विज्ञान उसको लेता है राहु, जहां से धुआं निकलता हो वो राहु है। और राहु इस समय उत्क्रमण की अवस्था को प्राप्त है। भारतवर्षी नहीं, पूरा विश्व महंगाई से जूझ रहा है। आने दो, 27 अप्रैल 2011 यहां पर राहु अपनी उस अवस्था को प्रा-, प्राप्त है जहां से शनि का प्रमाण मिलता है और यहां से महंगाई की मार पूरे विश्व में कम होना प्रारंभ होगी और लोगों को निजात मिलेगी।
और एक मुलाकात में यहाँ पर रुकेंगे एक और छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद भी Dr.Shanker Charan Tripathi जी से यह बातचीत जारी रहेगी।